हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? money mug में आपका स्वागत है। मैं हूं ca pinkesh thakrani और इस वीडियो के अंदर में हम एक न्यूज़ फ्लो देखेंगे और देखेंगे कि यहाँ पर कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ बनती है इन्वेस्ट करने के लिए। तो अभी मैं यहाँ पे मनी कंट्रोल की साइट पे हूँ और कुछ इस तरह की खबरें चल रही है। सबसे पहले देखिए, जीडीपी की ग्रोथ रेट जो है 5.4% पर आ गया है क्वार्टर थ्री के अंदर में एंड एफ वाई ट्वेंटी टू का जो एस्टिमेट बन रहा है वो 8.9% पे बन रहा है, जो पहले 9.2 वगैरह परसेंट पे बन रहा था। तो ये कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ हमको नहीं दिखाई देती है। देन, uh, कोर इंडस्ट्री ग्रोथ जो है, जो इंडिया की स्ट्रेंथ को दर्शाता है, अब 3.7% यहाँ पर जो है दिख रहा है। एंड इसके बाद में एक थोड़ी सी स्लाइटली नेगेटिव न्यूज़ आपको दिख रही है कि फिस्कल डेफिसिट, यानी कि राजकोषीय जो घाटा है हमारा, यानी कि टैक्स हमारा कम कलेक्ट होता है, हमारा खर्चा ज़्यादा होता है, तो 58.9% ऑफ एफ वाई ट्वेंटी टू एस्टीमेट पर ये पहुंच गया है। और गोल्डमैन सैक्स कह रहा है कि बॉस ऑयल फोरकास्ट, ऑयल का फोरकास्ट दिया है 115 डॉलर पर बैरल पे पहुंच सकता है, यानी कि इंडिया के लिए तो बहुत ही ख़राब खबर ये होगी। और ये आपको पता है क्यों हो रहा है, बिकॉज रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर चल रहा है उसकी वजह से कमोडिटी प्राइसेस बढ़ते चले जा रहे हैं। इंडिया के भी बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं। वॉर किसी भी तरह से अच्छी नहीं होती है और यहाँ पर खैर जितनी भी वॉर्स हुई है उसके बाद में जो है काफ़ी अच्छी रिकवरी मार्केट्स के अंदर में आई है, लेकिन मार्केट्स जो है वो डाउन चल रहे हैं। एंड आप देख सकते हैं कि 18,600 से अभी निफ्टी जो है 16,800 पर आ चुका है। 16,800 से नीचे ही क्लोज हुआ है, तो हो सकता है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर में हमको एक नेगेटिव मार्क देखने को मिले। अट्ठारह सोलह हज़ार आठ सौ जो है ये सस्टेन करता है तो बहुत अच्छा हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, हमें जो है कंटिन्यूसली अपने इन्वेस्टमेंट्स जो है, जो अभी हमने हमारी जो अच्छी वाली कंपनीज हमने चॉइस करके रखी है उसमें कंटिन्यूसली एसआईपी मोड के अंदर में इन्वेस्ट करते रहना है। काफ़ी सारे शेयर्स ऐसे हैं जो कि पिछले एक साल के लो पर आ गए हैं। पिछले एक साल, एक साल पहले हम उन्हें खरीदते थे तो आज उसका सेम रेट आ गया है। तो हमें इस अपॉर्चुनिटी का जो है मौका उठाना चाहिए ऐसे इन्वेस्टर, और देखते हैं क्या करना चाहिए। इसीलिए एक प्रोडक्ट है हमारे पास में जो smallcase से रिलेटेड है, तो smallcase के अंदर में आप एसआईपी कर सकते हो। इसके पहले भी मैंने बहुत सारे smallcases आपके साथ में शेयर किए हैं, तो आप उसको देख सकते हो। और यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया मुझे प्रोडक्ट मिला, it was high quality right price. तो ये काफ़ी कमेंसुरेट था करंट सिनेरियो के अंदर में इन्वेस्ट करने के लिए। तो ये हाई क्वालिटी राइट प्राइस ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो टू इयर्स का सी ए जी आर रिटर्न है 84% है, तो बहुत ही कमाल का सी ए जी आर यहाँ पर है। लेकिन ये थोड़ा हाई वॉलेटिलिटी, यानी कि आपको इसके अंदर में उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। और 40,000 के करीब का 38,590 ये जो स्टॉक्स है ये ऊपर नीचे होते हैं तो उसके हिसाब से बदलता रहता है, उसके हिसाब से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने का रहेगा। तो आ, क्यों ये मेरे को बहुत अच्छा लगता है smallcase? बेसिकली जो है म्यूचुअल फंड में तो आपको पता है कि वो अपनी मर्जी से इन्वेस्ट करते हैं, स्टॉक्स के नाम नहीं पता होते, हम उससे वेट्स चेंज नहीं कर सकते। तो smallcase में सब्सक्राइब करके आपको जो है स्टॉक्स के नाम पता चल सकते हैं, डायरेक्टली आप वो पूरा का पूरा बंडल खरीद सकते हो, या फिर आप लोग सिंपली सब्सक्राइब करके जो है इसमें जो चेंजेस हो रहे हैं उसको देखकर अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बना सकते हो। ठीक है, अब ये जो smallcase है ये बहुत ही ज़बरदस्त दिखा बिकॉज इसमें वो सभी थीम है जो हम लोगों को आगे आने वाले दो से चार साल के अंदर में अच्छा रिटर्न दे सकती है। और गवर्नमेंट पॉलिसी के हिसाब से देखिए, गवर्नमेंट जहाँ जा रही है वहाँ पर जाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। गवर्नमेंट का खर्चा हो रहा है वो सेक्टर में रेवेन्यू आएगा, प्रॉफिट भी आएगा। ठीक है, तो इसकी थीम देखते हैं। सबसे पहले हमारे मोदी जी का जो संकल्प है आत्मनिर्भर भारत, ठीक है, तो आत्मनिर्भर भारत ये तो होगा ही बिकॉज हर जगह नेशनलिज्म वाला मूव चल रहा है। तो रशिया भी उसी को टारगेट कर रहा है, तो चाइना या फिर जो है चाइना तो बहुत पहले से करता आ रहा है, इंडिया भी कर रहा है बहुत ही तगड़े तरीके से। तो यहाँ देखिए सबसे पहले smallcase के अंदर में आत्मनिर्भर भारत का जो है उसके हिसाब से स्टॉक्स चुने गए हैं। Then China plus one, China plus one क्या होता है? जितनी भी बड़ी कंपनियां मैन्युफैक्चरिंग हब बनाती है, मैन्युफैक्चरिंग हब उन्होंने चाइना में क्रिएट करके रखा है, तो चाइना से अपना डिपेंडेंस कम करना चाहता है, तो इसलिए चाइना के अलावा एक और कंट्री को ऐड किया जाए, तो इसलिए वो इंडिया को चॉइस करेंगे। सबसे प्रेफर्ड चॉइस इंडिया की रहेगी क्योंकि लेबर कॉस्ट कम है, रिसोर्सेज यहाँ पर है, गवर्नमेंट पॉलिसी जो है लगातार फेवर कर रही है मैन्युफैक्चरिंग को, तो इसलिए चाइना प्लस वन ये ऐसे स्टॉक्स जो है यहाँ पर आपको दिखेंगे। देन उसके बाद में production linked incentive scheme, yes government जो है मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करने के लिए देखिए प्रोडक्शन से लिंक इंसेंटिव्स दे रही है। ठीक है, प्रोडक्शन करोगे तो आपको उसके अंदर में इंसेंटिव्स मिलेंगे और इससे सेल्स बढ़ेगी उन कंपनीज़ की, क्योंकि उनको जो है ऑपरेटिंग फ़ायदा होगा। तो ऐसे स्टॉक्स के अंदर में ये smallcase निवेश करता है। Make in India, yes make in India. Then उसके बाद में एंटी डंपिंग ड्यूटीज़ हो गया, इंपोर्ट लाइसेंसिंग हो गया, इससे जिन कंपनीज़ को बेनिफिट मिलेगा, जिन कंपनीज़ की लो डेट है, स्ट्रॉन्ग बैलेंस शीट है, अच्छी मैनेजमेंट है, तो इन सभी चीज़ों को देखकर जो है निवेश करते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है ना, अभी लार्ज कैप बहुत बढ़ गया था और मिड कैप के अंदर में, smallcase के अंदर में बहुत ही ज़बरदस्त करेक्शन आया। तो ऐसे केस के अंदर में आ, हमें पूरे मार्केट को लेकर साथ में चलना है, तो मल्टी कैप स्ट्रेटेजी जो है काफ़ी अच्छी रहती है, तो ये यहाँ पर भी है। तो रिटर्न्स कैसे हैं अगर हम कंपेयर करते हैं equity mid and small case से कंपेयर में, तो आप देखेंगे ये हमेशा जो है ऊपर चलते आया है और रिटर्न तो आप देख सकते हैं दो साल के अंदर में जो है 84% का रिटर्न है, क्योंकि पूरे मार्केट को लेकर साथ में चल रहा है, लार्ज कैप भी है, स्मॉल कैप भी है, मिड कैप भी है। तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। स्टॉक्स एंड वेट्स तो यहाँ पे नहीं दिखेंगे बिकॉज यहाँ पे सब्सक्रिप्शन करना पड़ेगा। लिंक मैं आपको जो है नीचे शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर में, एक बार जाइए, इसको जो है समझने की कोशिश कीजिए। यस, हाई वॉलेटाइल है और देखिए हाई वॉलेटाइल तो अभी बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है बिकॉज अभी ये काफ़ी करेक्ट हो चुका है एंड आप जितनी भी न्यूज़ फ्लोज देखेंगे वो इतने फेवर में नहीं जा रही है। जैसे ही जो है यूक्रेन और रशिया का जो है ये ठंडा पड़ता है मामला, ठीक है, थोड़ा देर लग सकता है इसके अंदर में बिकॉज दोनों पार्टीज नेगोशिएशन टेबल पर बैठी हुई है और जो नेगोशिएशन है वो कुछ इस तरह से है कि यूक्रेन चाहता है कि रशिया पूरी तरह से अपने ऑपरेशन को सीज कर दे और फिर रशिया चाहता है कि बॉस यूक्रेन जो है वो पूरी तरह से नेटो से किसी तरह का संबंध ना बनाए, ईयू में शामिल होने की बात ना करे, उनके राष्ट्रपति को हटा दे एंड ऑल दैट थिंग. तो ये इतनी जल्दी सुलझने वाला नहीं है, बातचीत का दौर चलते रहेगा। हो सकता है कि वॉर वाली चीज़ें जो है कम हो जाए, लेकिन यस, अगर हमने इस चीज़ का फ़ायदा नहीं उठाया तो हम बहुत अच्छे इन्वेस्टर नहीं रहेंगे। मौके जो है अगले 10-15 दिन एक महीने के अंदर में आ सकते हैं, इसलिए जो है अपनी जो स्ट्रैटेजी है एवरेजिंग की उसको जो है करते रहिए। मार्केट में जो फॉल आ रहा है हमारी इंडियन मार्केट्स के अंदर में सबसे बड़ी दिक्कत होगी दैट इज़ क्रूड प्राइस की। तो क्रूड ऑयल का जो दिक्कत है वो चलता रहेगा, इसलिए आपको मौका मिलता रहेगा। और जैसे ही वॉर ख़त्म होता है, 2015 में भी हमने देखा था कि 143, 143 बैरल, 143 डॉलर पर बैरल पे आ गया था, उसके बाद में 50-60 पर आ गया था। तो इसीलिए ये बात ध्यान रखिए कि मौका हो सकता है ये आखिरी मौका हो, उसके बाद में जो है वापस स्टॉक्स भगना शुरू कर दे, ठीक है। तो नॉर्मलाइज स्थिति जो है मेरे को लगता है अप्रैल मई से रहेगी, तो इसलिए it's a best time to invest. थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में पूरा पैसा मत डालिए, कैश रखिए ऑब्वियसली। अनसर्टेनिटीज़ तो है ही, कुछ कुछ लोग बोल रहे हैं थर्ड वर्ल्ड वॉर हो सकता है, कुछ कंट्रीज़ प्रोवोक कर रही है, तो कुछ कंट्रीज़ के बोलने पर संदेह भी हो रहा है कि वो लोग जो है इस तरह की वॉर के अंदर में और ज़्यादा अपने आप को नहीं झोंकेंगे, तो कन्फ्यूज़न वाली स्थिति है। तो कैश भी अपने पास में रखेंगे आप लोग और थोड़ा-थोड़ा निवेश भी करते रहेंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इस तरह के और वीडियोस मैं आपके सामने लेकर आते रहूँगा। तब तक के लिए नमस्कार।